हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे secondary memory के बारे में। इसके अलावा इस वीडियो के रिलेटेड ये कुछ दूसरे टॉपिक्स हैं, अगर आप इनको स्टडी करना चाहते हैं तो इन सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। सबसे पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि मेमोरी दो तरह की होती है, एक आपकी प्राइमरी मेमोरी, दूसरी है secondary memory. Primary memory में आता है Cache Memory, RAM और रोम मेमोरी। तो जैसे मैंने बताया इन सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप इसे गो थ्रू कर सकते हैं। अब प्राइमरी मेमोरी का ये इशू था कि यहाँ पे स्टोरेज की कमी थी, इसलिए हमें स्टोरेज को एक्सपेंड करने के लिए secondary memory की ज़रूरत पड़ी। तो secondary memory हमारी वो मेमोरी है जहाँ पर हम अपना पर्सनल डेटा सेव करके रखते हैं। ये हमारा परमानेंट डेटा होता है, आप जब चाहें उसे एक्सेस कर सकते हैं। इवन आप अपने लैपटॉप को अगर बंद कर देते हैं और दोबारा रीस्टार्ट करते हैं तो आपका वो डेटा वहीं का वहीं होता है। और स्टोरेज मेमोरी में आपके पास जीबी और टीबी मतलब गीगाबाइट और टेराबाइट्स में स्पेस होती है, जिसकी हेल्प से आप काफ़ी ज़्यादा डेटा ड्राइव में स्टोर करके रख सकते हैं। तो अगर आपको secondary memory का मीनिंग लिखना है तो आप सिंपली लिख सकते हैं कि secondary memory वो मेमोरी है जहां पर आप अपना पर्सनल डेटा स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें आप लार्ज अमाउंट में डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहे तब आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करते हैं सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की टाइप्स के बारे में। तो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की मेनली फोर टाइप्स हैं और इन फोर टाइप्स को फर्दर सब टाइप्स में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। सबसे पहली टाइप है magnetic tape, जिसे आगे कैटेगराइज किया गया है टेप में। देन सेकंड है magnetic disk, जिसे आगे सब कैटेगराइज किया गया है hard disk और फ्लॉपी डिस्क में। देन है optical disk, जिसे आगे सब कैटेगराइज किया गया है cd, dvd और ब्लू रे में। लास्ट में है flash memory, जिसे कैटेगराइज किया गया है पेन ड्राइव और एसडी कार्ड में। तो चलिए वन बाय वन इन्हें डिटेल में स्टडी करते हैं। सबसे पहला है magnetic tape. यहाँ पर साइड में आप इसकी एक इमेज देख सकते हैं। मे बी आप इसके साथ फ्रेंडली होंगे या फिर आप नहीं जानते होंगे, क्योंकि SD card, pen drive, hard disk के यूज़ से इसका यूज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इस टेप को आमतौर पर कैसेट भी बोला जाता था और नॉर्मली इसका यूज़ किया जाता था गाने सुनने के लिए। तो magnetic tape को डेवलप किया गया था जर्मनी के द्वारा 1928 में। ये रीड राइट मैकेनिज्म को यूज़ करता था। तो रीड राइट का मतलब ये होता है कि आप कहीं पे कुछ लिखते हैं और उसे आप इरेज भी कर सकते हैं या रिमूव भी कर सकते हैं। इसमें डेटा रीड और राइट करने की स्पीड काफ़ी स्लो होती थी। तो अगर आपको इस कैसेट में किसी सॉन्ग को सेव करना है या फिर आपको उसे सुनना है तो उसकी स्पीड नॉर्मली आज के टाइम के कंपैरिजन में काफ़ी स्लो होती थी।
It become more scarce due to advance storage devices. तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि आज के टाइम में pen drive, S D card, hard disk के यूज़ से इसका यूज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। सेकंड है magnetic disk. ये एक फ्लैट डिस्क होती है जो कवर होती है मैग्नेटिक कोटिंग से और इसका यूज़ किया जाता है डेटा को राइट, रीराइट और एक्सेस करने के लिए। तो मान लीजिए आपने एक फोल्डर बनाया ए बी सी डी, आपने राइट किया। अब आपने रीराइट कैसे करना है, आपने उसमें कुछ चेंजेस करने हैं। जैसे ए बी सी डी की जगह आपने डी को डिलीट किया तो आपका फोल्डर है ए बी सी। तो आपने राइट भी किया, रीराइट भी किया। अब एक्सेस मतलब जब चाहे आपने उसे एक्सेस कर लिया। तो एक फ्लैट डिस्क होती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरह की ये डिस्क होती है और इसकी कोटिंग की जाती है मैग्नेट के साथ और डेटा को राइट, रीराइट और एक्सेस करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये magnetic disk दो प्रकार की होती है, पहली hard disk और दूसरा है फ्लॉपी डिस्क। यहाँ पर आप साइड में इसकी इमेज देख सकते हैं, ये hard disk है और सेकंड हमारी फ्लॉपी डिस्क है। इन दोनों को अब हम डिटेल में स्टडी करेंगे। सबसे पहला है hard disk. Hard disk को हार्ड ड्राइव भी कहते हैं। अब नॉर्मली आप इसके बारे में काफ़ी अवेयर होंगे, आपके लैपटॉप कंप्यूटर में ये डिस्क होती है आपके पर्सनल डेटा को स्टोर करने के लिए। ये operating system, applications, documents, files, picture, music, इन सबको स्टोर करके रखता है। तो अगर आपको नहीं मालूम है तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपका होता है विंडो, लिनक्स, वो भी आपकी hard disk में ही स्टोर रहता है। ये लेस एक्सपेंसिव होते हैं बाकी मेमोरी के कंपैरिजन में। अगर आप रैम, रोम या Cache Memory की बात करें तो वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं hard disk के कंपैरिजन में, और ये टेराबाइट्स ऑफ इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रख सकते हैं। तो नॉर्मली आप इसके बारे में अवेयर हैं। आप अगर कंप्यूटर लैपटॉप चलाते हैं तो आपको पता है कि आपके hard disk में वन टेराबाइट तक की स्टोरेज कैपेसिटी होती है। ये hard disk दो वेरिएंट में आपको अवेलेबल होती है, इंटरनल एज वेल एक्सटर्नल। तो यहाँ पे आप इसकी एक इमेज देख सकते हैं, ये आपकी एक्सटर्नल hard disk है और ये आपकी इंटरनल hard disk है। इंटरनल hard disk आपके कंप्यूटर और लैपटॉप के अंदर होती है डेटा को स्टोर करने के लिए। ये एक्सटर्नल hard disk है। अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टोरेज कैपेसिटी ज़्यादा चाहिए तो आप एक एक्सटर्नल hard disk खरीद सकते हैं, इससे आप और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को स्टोर करके रख सकते हैं। सेकेंड है फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क एक स्क्वायर प्लास्टिक केस की तरह होती है, दिखने में आपको ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। ये डिस्क डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल होती है, जैसे कि 8 इंच, 5.25 इंच और 3.5 इंचेस। दूसरी पोर्टेबल स्टोरेज डिवाइसेस की वजह से आज के टाइम में फ्लॉपी डिस्क का यूज़ काफ़ी कम हो चुका है। यहाँ पर आप ये साइज़ देख सकते हैं, 8 इंच है, 5.25 इंच है और 3 इंच की ये फ्लॉपी डिस्क है। इसके साथ आपको यहाँ पर एक और पॉइंट ऐड करना है, कि अगर आपको फ्लॉपी डिस्क से डेटा को रीड और राइट करना है तो इसके लिए आपको फ्लॉपी डिस्क ड्राइव की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये फ्लॉपी डिस्क ड्राइव है, इसी की हेल्प से आप फ्लॉपी डिस्क में जो डेटा है उसे रीड और राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट है सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की थर्ड टाइप जो कि है optical disk. सबसे पहली थी magnetic tape, दूसरी थी magnetic disk जिसमें हमने देखा hard disk और फ्लॉपी डिस्क को। थर्ड है optical disk. Optical disk एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज मीडियम है और ये इलेक्ट्रॉनिक क्यों है? क्योंकि यहाँ पर लो पावर लेज़र बीम का यूज़ किया जाता है डेटा को रिकॉर्ड और राइट करने के लिए। इस डिस्क में आप डेटा को तभी रीड कर सकते हैं जब एक लेज़र बीम डिस्क के सरफेस पर बाउंस होता है। cd, dvd, ब्लू-रे ये सब optical disk हैं। सबसे पहला है cd, जिसे कहते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क। तो साइड में यहाँ पर आप एक इमेज देख सकते हैं। इस डिस्क पर जब लेज़र बीम गिरती है तब आप डेटा को रीड और राइट कर सकते हैं। एक compact disc circular shape device होती है जो कि पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक से बनती है। इस cd की दो टाइप्स होती हैं। सबसे पहली सी डी आर जो कि है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। इसमें आप रीड कर सकते हैं लेकिन राइट नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए इस डिस्क में एक फोल्डर सेव है ए बी सी, आप उसे रीड कर सकते हैं कि उसमें और सब फोल्डर कौन-कौन से हैं, कोई ऑडियो है, कोई वीडियो है, आप वो ऑडियो सुन सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अगर आप उसको कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, इरेज करना चाहते हैं, वो आप नहीं कर सकते। इसलिए ये सिर्फ रीडेबल है लेकिन राइटेबल नहीं है। दूसरी है सी डी आर डब्ल्यू, ये है कॉम्पैक्ट डिस्क री राइटेबल, जिसमें आप रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं। ये कॉम्पैक्ट डिस्क 700 एम बी तक के डेटा को स्टोर करके रख सकता है। नेक्स्ट है dvd, जिसे कहते हैं डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। dvd जिसे डिजिटल वीडियो डिस्क या फिर डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी कहते हैं, एक स्टोरेज फॉर्मेट है जो इन्वेंट या डेवलप किया गया था 1995 में और इसे रिलीज़ किया गया था 1996 में। एक dvd मैक्सिमम 17.8 जीबी तक का डेटा होल्ड करके रखती है। तो यहाँ पर जो हमारी पहली टाइप थी cd, वहाँ पर दो इशू थे, एक तो स्टोरेज स्पेस कम थी और रीड राइट में ज़्यादा टाइम लगता था। अब cd थोड़ी उसमें एडवांसमेंट आती है जहाँ पर स्टोरेज कैपेसिटी ज़्यादा हो जाती है और यहाँ पर आपको रीड राइट की स्पीड भी ज़्यादा देखने को मिलती है। देन थर्ड है ब्लू रे।
ये optical disk में थर्ड जनरेशन की तरह है, जो कि cd और dvd के बाद आती है और इसमें आप सेवरल आवर्स के हाई डेफिनेशन वीडियोस को स्टोर करके रख सकते हैं। तो cd और dvd के बाद जो हमारी नेक्स्ट डेवलपमेंट थी वो ब्लू रे थी, जो कि कई घंटों की हाई डेफिनेशन जो एच डी वीडियोज़ होती हैं उन्हें स्टोर करके रख सकती थी। इसकी मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी है फिफ्टी जी बी तक। फोर्थ और लास्ट टाइप है flash memory. Then हमने देखा optical disk, जिसमें तीन कैटेगरीज थी, cd, dvd और ब्लू रे। Then last है हमारा flash memory. Flash memory को इन्वेंट किया गया था नाइनटीन एटीज़ में एक जापानीज इंजीनियर के द्वारा, जिनका नाम था मसुका फुजियो। इन्होंने कहा था कि जब आप flash memory से डेटा को इरेज करते हैं तो इसकी प्रोसेस कुछ इस तरह से दिखाई देती है जैसे कि कैमरा की फ्लैश हो। इसीलिए उन्होंने ये सुजेस्ट किया था कि इस नई टेक्नोलॉजी का नाम दिया जाएगा flash memory. मसुका फुजियो काम करते थे तोशिबा कॉरपोरेशन के लिए। तो जब ये तोशिबा कॉरपोरेशन में काम कर रहे थे उसी समय उन्होंने इस नई टेक्नोलॉजी को इन्वेंट किया था। Flash memory की सबसे पहली टाइप है pen drive. Pen drive memory को आज के टाइम में हर कोई यूज़ कर रहा है और मे बी हर कोई फ्रेंडली है, जानता है कि पेन ड्राइव क्या है और ये कैसे काम करती है। तो पेन ड्राइव वन जी बी से टू टी बी तक की स्टोरेज कैपेसिटी में आती है। ये मैसिव डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ की जाती है। अगर आपको इस पेन ड्राइव को यूज़ करना है तो इसके लिए आप इसे कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में प्लग इन कर सकते हैं। ये साइज़ में बेशक स्मॉल होती है, लेकिन इसकी स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी लार्ज होती है। सेकंड है हमारा एसडी कार्ड। तो एसडी कार्ड के साथ भी हम ज़्यादा फ्रेंडली हैं। एसडी कार्ड को सिक्योर डिजिटल कार्ड भी कहते हैं। इसका यूज़ किया जाता है mobile phones, camera, music player etcetera में। तो काफ़ी जगह में आज के टाइम में एसडी कार्ड, पेन ड्राइव और hard disk जैसी चीज़ों का यूज़ किया जाता है। ये एसडी कार्ड अवेलेबल होते हैं वन जी बी से वन टी बी तक की स्टोरेज कैपेसिटी में। तो ये थी हमारी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की टाइप्स, लेकिन वीडियो अभी यहाँ पे ख़त्म नहीं होता है। तो जब आप सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की टाइप को आंसर करते हैं तो एक फॉर्मेट तो मैंने आपको बता दिया जिसमें हमने फोर टाइप्स को डिस्कस किया। दूसरा, आप इस तरीके से भी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की टाइप को आंसर कर सकते हैं, या फिर कई बार आपको क्वेश्चन कुछ इस तरह से भी आ जाता है कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की सीक्वेंशियल और डायरेक्ट स्टोरेज डिवाइसेस को डिस्कस कीजिए।
तो हम ये तो डिस्कस कर चुके हैं कि magnetic tape, magnetic disk, optical disk और flash memory क्या है, ये सेम वैसे ही आएगा। अब इसको आपको क्या करना है कि इसको आपको एक और मेजर कैटेगरी दे देनी है, सीक्वेंशियल और डायरेक्ट। सीक्वेंशियल और डायरेक्ट को कैसे एक्सप्लेन करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, बाकी सारा पोर्शन आपका एज it ही आएगा। फर्स्ट है सीक्वेंशियल। ये वो मेथड है जहाँ पर आप डेटा को सर्च करते हैं सीक्वेंशियली या फिर लाइन बाय लाइन, जब तक आप अपने डिज़ायर डेटा को फाइंड आउट नहीं कर लेते हैं। दूसरे वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि इस तरह की मेमोरी में यूज़र डायरेक्टली जंप नहीं कर सकता है नीडेड डेटा पर, सीधा नहीं जा सकता है, उसको एक सीक्वेंस में जाना होगा, लाइन बाय लाइन जाना होगा। इस तरह की मेमोरी में ज़्यादा टाइम लगता है डेटा को रीड करने के लिए। सीक्वेंशियल मेमोरी की एग्जांपल है magnetic tape. तो यहाँ पे मैंने जैसे आपको बताया मेजर कैटेगरी है सीक्वेंशियल और उसमें आ जाता है आपका magnetic tape जिसे हम डिस्कस कर चुके हैं, और डायरेक्ट में बाकी अदर जितने भी हमने टाइप्स डिस्कस की वो यहाँ पे ऐड ऑन हो जाएंगी। तो सीक्वेंशियल क्या है, समझ लीजिए कि one two three four five six number हैं। अगर आपको फाइव नंबर तक जाना है तो उसके लिए आप डायरेक्ट वन से फाइव पर नहीं जा सकते हैं, आपको वन से टू जाना होगा, टू से थ्री, थ्री से फोर, then आप फाइव पर जा सकते हैं। तो ये होता है सीक्वेंशियल, जहाँ पे आपको लाइन बाय लाइन और सीक्वेंस में जाना पड़ता है। सेकंड है डायरेक्ट। ये वो मेथड है जहाँ पर यूज़र डायरेक्टली इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर लेता है जिसे वो चाहता है। ये बिल्कुल अपोजिट है सीक्वेंशियल मेमोरी का। तो जैसे आज के टाइम में अगर आप कोई सॉन्ग सुन रहे हैं और आपको नेक्स्ट सॉन्ग पे जंप करना है तो आप मिलियन ऑफ ट्रैक में से जो सॉन्ग सुनना चाहते हैं आप वो सुन सकते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप में। इस तरह की मेमोरी में यूज़र डायरेक्टली जंप कर सकता है अपनी डिज़ायर इंफॉर्मेशन या डेटा पे जो वो चाहता है। एग्जाम्पल के लिए magnetic disk, optical disk और flash memory, ये सारी टाइप हैं डायरेक्ट मेमोरी की। तो ये दोस्तों मैंने आपको एक अनदर वे बताया जिस वे में आप सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस की टाइप्स को एक्सप्लेन कर सकते हैं। दोनों ही तरीके बिल्कुल सही हैं, आप जिस तरीके से चाहें इसे आंसर कर सकते हैं।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.